नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी के चिरपरी दोस्तों पस्तेत हूँ आप सभी की सेवा में एक बहुत ही महत पूर्ण जानकारी को ले करके जिहां पपीते के पत्ते का जूस पीकर कई बीमारियों को आप दूर भगा सकते हैं आज का हमारा यहीं टॉपिक है आपने हमारे चै कई और शद्य गुनों से भरे हुए होते हैं आपके शरीर के जितने भी रोग हैं वह पपीते के पत्तों के रस के इस्तिमाल से दूर हो सकते हैं पपीते के पत्ते खाने में कड़वे लगते हैं लेकिन उनमें कमाल के गुन छुपे हुए होते हैं पपीते के पत्तों में का इस्तिमाल करने लगे हैं इसके प्रयोग से घातक रोग जैसे कैंसर दिल की विमारी डेंगू ब्लड शूगर तथा आतों में बसे पर जीवियों को नश्ट करने में सफलता मिलते हैं यह शरीर की रोग प्रतिरोधक शमता को भी बढ़ाता है पपीते की ताजी और छोटी पतियां शरीर से डेंगू के विशेले जहर को निकालने में मदद करते हैं पपीते की ताजी पत्यों को पीस कर उसके रस को रोगी को पिलाने से प्लेट लेट्स बढ़ने शुरू हो जाते हैं पपीते के स्वास ठेलाब आप पपीते की पत्यों का जूस अन्य फलों के इसे अन्य रूंपों को बढ़ने से रोकते हैं इसके आलावा ये immunity को बढ़ाता है इन पत्तियों में सर्दी और जुकाम जैसे रोगों से लड़ने की शक्ति होती है यह खून में white blood cells और platelets को बढ़ा देती है इनती malaria गून मौझूद होते हैं पपीते के पत्तों में यह malaria से लड़ने में प्रभावकारी है पपीते की पत्त का रस malaria के लक्षणों को बढ़ने से रोकता है डेंगू में यह रामबान की तरह कारे करता है डेंगू से लड़ने के लिए पपीते की पत्तियां काफी लापकारी होती है यह गिरते हुए platelet को बढ़ाने खून के ठके जमने तथा जिगर की शर्ति को रोकते हैं जो कि डें पपीते की पत्ति को इमली नमक एक गलास पानी के साथ मिक्स कीजिए फिर इसे उबालिये और जब काढ़ा बनकर ठंधा हो जाए तब इसे पी लीजे इससे आपको आराम मिलेगा blood platelets बढ़ जाती है इससे यह जड़ी बूटी खून में blood platelets बढ़ा देती है इसलिए पपीते के पत्ते के दो चमचरस को रोजाना कुछ दिनों तक पिना चाहिए मुहासो को दूर करने में भी बहत कारगर साबित होती है अगर चेहरे पर मुहासे हैं तो सुखे पपीते की पत्तियां लेकर उसे थोड़े से पानी के साथ मिक्स करके पेश्ट बना लें फिर इस पेश्ट को चेहरे पर लगा कर सुखा लें फिर इसे पानी से धोलें इस त आचन तंत्र तंदुरुस्त हो जाएगा और आपको भूख लगने लगेगी तो दोस्तों ये थी आज कि हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्तो पूर्ण जानकारी को ले करके तब तक के लिए धनेवा नमस्कार दोस्तों